नमस्कार, विदेश की खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। मेक्सिको में ड्रेनेज सिस्टम की सफाई करते वक्त विशालकाय चूहा नजर आने से हड़कंप मच गया। दरअसल कर्मचारियों को शहर में गंदे नाले से कचरे को हटाने के काम पर लगाया गया था। उसी वक्त कर्मचारी गटर में फंसे चार फीट लंबे विशालकाय चूहे को देखकर हैरान रह गए। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने उम्मीद जताई है कि भारत और चीन अपने वर्तमान सीमा विवाद को सुलझा देंगे। उन्होंने एक बार फिर दो एशियाई देशों की मदद के ऑफर को दोहराया। व्हाइट हाउस में पत्रकारों से बात करते हुए ट्रंप ने कहा, मुझे पता है कि अब चीन और भारत को कठिनाई हो रही है, उन्हें बहुत कठिनाई हो रही है। उम्मीद है कि वे इस पर काम करने में सक्षम होंगे। यदि हम मदद कर सके तो हमें मदद करके अच्छा लगेगा। थाईलैंड की सरकार ने सोशल मीडिया से आपत्तिजनक सामग्री नहीं हटाए जाने पर फेसबुक और ट्विटर पर कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। डिजिटल अर्थव्यवस्था और समाज मंत्रालय ने साइबर क्राइम पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई है। डिजिटल मंत्री पोतीपोंग ने कहा कि अदालत के आदेश के बाद भी फेसबुक और ट्विटर ने हमारी कोई बात नहीं मानी तो हमने उन पर कानूनी कार्रवाई का फैसला किया। वहीं गूगल के खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की गई है क्योंकि उसके वीडियो प्लेटफॉर्म ने आपत्तिजनक सामग्री को हटा लिया था। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव से पहले डेमोक्रेट कैंडिडेट जो बाइडेन और उनके बेटे रॉबर्ट हंटर बाइडेन के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच हुई। दोनों बेगुनाह पाए गए। खास बात यह है कि यह जांच राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी के सीनेटर्स ने की। एक मामला यूक्रेन की कंपनी से जुड़ा था, इसमें हंटर काम कर चुके हैं। आरोप है कि जो बाइडेन ने उपराष्ट्रपति रहते हुए इस कंपनी के गलत कामों को दबा दिया था। हालांकि रिपब्लिकन पार्टी के सीनेटर्स की जांच में वे बेगुनाह पाए गए। अमेरिका में जल्दी वीजा संबंधित नए नियम लागू हो सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने इसके लिए नया प्रस्ताव तैयार किया है। छात्र, शोधकर्ताओं और पत्रकारों के लिए वीजा कैटेगरी में टाइम लिमिट भी तय किए जाने का प्रस्ताव है। आसान भाषा में समझे तो नए वीजा जारी करते समय ही तय हो जाएगा कि कोई व्यक्ति कितने दिन अमेरिका में कानूनी तौर पर रह सकता है। एक न्यूज एजेंसी के मुताबिक नए वीजा प्रस्ताव में नेशनल सिक्योरिटी के मुद्दे को सबसे ज्यादा प्राथमिकता दी गई है। मेक्सिको सरकार संक्रमण की दूसरी लहर रोकने में अब तक नाकाम साबित हुई है। गुरुवार को यहां चार सौ नब्बे लोगों की मौत संक्रमण के चलते हुई। इस छोटे से देश में अब तक पिछहत्तर हजार चार सौ उनचालीस लोगों की मौत हो चुकी है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक बयान जारी कर यह जानकारी दी। इतना ही नहीं, गुरुवार को करीब पाँच हजार पाँच सौ नए मामले भी सामने आए। संक्रमितों का आंकड़ा सात लाख पंद्रह हजार चार सौ सत्तावन हो गया है। बुधवार को यहां छह सौ एक लोगों की मौत हुई थी, जबकि चार हजार छह सौ तिरासी नए केस सामने आए थे। डब्ल्यू एच ओ ने मेक्सिको में इतनी तेजी से बढ़ते संक्रमण पर विचार के लिए शनिवार को मीटिंग बुलाई है। हेलसिंकी एयरपोर्ट पर फिनलैंड सरकार ने संक्रमितों की पहचान के लिए स्निफर डॉग्स तैनात कर दिए हैं। इसके लिए इस डॉग यूनिट को स्पेशल मेडिकल ट्रेनिंग दी गई है। जानकारी के मुताबिक ये स्निफर डॉग यूनिट दस मिनट में सौ फीसदी सही तरीके से संक्रमितों की पहचान कर सकेगी। फिलहाल इस यूनिट को यूनिवर्सिटी ऑफ हेलसिंकी की देखरेख में ट्रायल के तौर पर तैनात किया गया है। कुछ दिनों बाद इसकी समीक्षा की जाएगी। अगर नतीजे सही रहे तो यह प्रोसेस जारी रहेगा। बता दें कि इसके पहले ये स्निफर डॉग यूनिट मलेरिया और कैंसर जैसी बीमारियों से ग्रस्त लोगों की पहचान कर चुके हैं। फ्रांस सरकार ने देश के टूरिस्ट प्लेस मार्सिले में बार और रेस्टोरेंट्स बंद करने का आदेश दिया था, लेकिन स्थानीय प्रशासन ने इसे मानने से इनकार कर दिया है। यहां कारोबारियों के संगठन ने इसे सामूहिक सजा बताते हुए कहा कि इससे शहर की पहचान और सम्मान पर असर पड़ेगा। हेल्थ मिनिस्टर ओलिवर वेरेन ने कहा है कि देश में मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, एक बार फिर अस्पताल फुल होते जा रहे हैं, लिहाजा सख्त कदम उठाने होंगे, लेकिन इन कदमों का विरोध तेज हो गया है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर चल रही है। बुधवार को जारी बयान में ट्रूडो ने कहा, यह कहना सही नहीं है कि वायरस की दूसरी लहर शुरू होने वाली है। मैं साफ तौर पर बताना चाहता हूं कि हमारे देश में इसकी दूसरी लहर शुरू हो चुकी है। कनाडा की हेल्थ मिनिस्ट्री ने बुधवार को बताया कि देश में एक लाख सैंतालीस हजार मामले सामने आ चुके हैं। बुधवार को उन्नीस नए मामले सामने आए। सितंबर की शुरुआत से अब तक बीस हजार मामले सामने आ चुके हैं। पिछले हफ्ते ही सात हजार पाँच सौ मामले सामने आए। अमेरिका के बड़े बैंक अब अपने शीर्ष पद की जिम्मेदारी महिलाओं को सौंपने लगे हैं। हाल ही में सिटी ग्रुप से जैन फ्रेजर को माइकल कॉर्बेट की जगह अपना चीफ एग्जीक्यूटिव नियुक्त किया है। वह अगले साल फरवरी से यह पद संभालेंगी। इसी के साथ फ्रेजर वॉल स्ट्रीट के बड़े बैंकों में से एक की कमान संभालने वाली पहली महिला प्रमुख बन जाएंगी। पाकिस्तान ने Conference on Investigation and Confidence Building Measures in Asia की बैठक में गुरुवार को कश्मीर का मुद्दा उठाया। सत्ताईस देशों के इस संगठन में यह मुद्दा उठाने पर भारत ने नाराजगी जाहिर की। इस बैठक में भारत की ओर से विदेश मंत्री एस जयशंकर मौजूद थे। विदेश मंत्रालय ने कहा, पाकिस्तान ने फिर से अपनी झूठी कहानी फैलाने के लिए एक वैश्विक मंच का गलत इस्तेमाल किया है। पाकिस्तान को जम्मू कश्मीर और लद्दाख पर बोलने का कोई हक नहीं है। ये दोनों भारत का अभिन्न हिस्सा थे और रहेंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए E M S T V के साथ। नमस्कार।